हेलो एवरीवन, नमस्ते, welcome to diet Kundali. आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ weight loss ladoo की रेसिपी। और इस ladoo की सबसे अच्छी बात यह है कि ये जो ladoo है इसमें मैंने किसी भी प्रकार के घी का इस्तेमाल नहीं किया है, ना ही मैंने शुगर का इस्तेमाल किया है और इसमें दूध का इस्तेमाल भी नहीं किया है। सो ये ऑयल फ्री, शुगर फ्री और मिल्क फ्री रेसिपी है। काफ़ी हेल्दी है, टेस्टी है ये ladoo और इसे बनाना भी बहुत ज़्यादा आसान है। 15 से 20 मिनट में यह ladoo जो है ये बनकर तैयार हो जाते हैं और single ladoo में हमें केवल 35 calories मिलती हैं। मैंने ऑलरेडी आप सभी के साथ कई सारे weight loss ladoo की रेसिपी शेयर की हुई है, लेकिन इस weight loss ladoo में हमें सबसे कम calories मिलती हैं। So friends, चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि इस healthy ladoo को किस तरीके से बनाना है। वीडियो को स्टार्ट करने के पहले आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। मुझे पता है आप सभी लाइक ज़रूर करेंगे, इसलिए मैंने इस वीडियो को एक छोटा सा टारगेट दिया है। इस वीडियो पे 3000 लाइक्स होने चाहिए फ्रेंड्स। केवल 5 सेकेंड का टाइम लगेगा, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ मखाने की ladoo की रेसिपी। जैसा कि हम सबको ही जानते हैं, makhana जो है इसमें हमें कम calories मिलती हैं और काफ़ी ज़्यादा nutritious होता है ये। तो चलिए देखते हैं कि इसे बनाने के लिए कौन-कौन से इंग्रेडिएंट की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले तो यहाँ पे पैन को मैंने गरम कर लिया है और गैस का फ्लेम जो है ये सिम में रखना है। और अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 3 कप के मखाने और इसे हमें स्लो फ्लेम में करीब 5 से लेकर 6 मिनट तक इसे हमें रोस्ट करना है। आपने अगर फ्लेम को हाई फ्लेम में या फिर मीडियम फ्लेम में रखकर मखाने को रोस्ट किया तो ऊपर से मखाने एकदम लाल हो जाएंगे, लेकिन अंदर से वो अच्छे से रोस्ट नहीं हो पाएंगे। सो इसे धीमी आंच में हमें रोस्ट करना है। मुझे करीब 5 से लेकर 8 मिनट का टाइम लगा था। आप चेक कैसे करें कि मखाने प्रॉपरली रोस्ट हुए हैं कि नहीं, तो आप किसी एक मखाने को लेकर इस तरीके से प्रेस करिए। अगर ये इस तरीके से फूटता है, चूरी चूरी के फॉर्म में हो जाता है, that means हमारा जो makhana है ये परफेक्टली रोस्ट हो गया है। अभी हमें इसे एक प्लेट में निकाल लेना है और इसे ठंडा होने के लिए रहने देना है। अब यहाँ पे मैं नेक्स्ट इंग्रेडिएंट ले रही हूँ, ये है बादाम। सो करीब मैंने 15 बादाम लिए हैं और 15 ग्राम है इसका वज़न। इसे भी हमें लाइट रोस्ट करना है, हल्का सा फ्लेम जो है ये स्लो फ्लेम में ही रख के रोस्ट करिएगा। बादाम भी रोस्ट हो गए हैं प्रॉपरली, सो अभी इसे मैं ठंडा होने के लिए प्लेट में निकाल दी। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट मैं ले रही हूँ और ये है पॉपी सीड या फिर इसे हम खसखस कहते हैं। मैंने यहाँ पे करीब 30 ग्राम्स का खसखस लिया है और अगर मैं आपको स्पून से बताऊं तो 6 चम्मच मैंने पॉपी सीड्स को लिया है। पॉपी सीड्स या फिर खसखस के अंदर हमें calories तो मिलती हैं, इसलिए इसे लिमिट में लेना है, लेकिन इसमें काफ़ी अच्छी मात्रा में हमें proteins मिलता है, fiber इसमें बहुत अच्छा है और सबसे अच्छी बात यह है खसखस की कि ये कैल्शियम का बहुत बढ़िया सोर्स है। जिन्हें भी हड्डियों में कमज़ोरी की शिकायत होती है उन्हें डेफिनेटली अपने डाइट में खसखस को ऐड करना चाहिए। साथ में अगर आपको प्रॉपरली नींद नहीं आती है तो उस मोमेंट में भी खसखस को अपने डाइट में ज़रूर ऐड करिएगा, इससे काफ़ी अच्छी नींद आती है। काफ़ी सारे इसके हेल्थ बेनिफिट्स है। सॉल्युबल फाइबर इसमें बहुत अच्छा होता है, इसमें जिंक बहुत अच्छा है जो कि हमारी ग्रोथ और इम्यूनिटी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। सो खसखस को ज़रूर ऐड करिएगा फ्रेंड्स। अगर आपको खसखस नहीं अवेलेबल हो पा रहा है तो उस मोमेंट में आप 30 ग्राम्स का इसमें सफ़ेद तिल ऐड कर सकते हैं, जिसे कि हम सिसमे सीड्स भी बोलते हैं। तो यहाँ देखेंगे तो खसखस जो है ये प्रॉपरली रोस्ट हो गया है। सो इसे मैंने सेपरेटली एक प्लेट में निकाल दिया है ताकि ये ठंडा हो सके। चूँकि हम इस रेसिपी में किसी भी प्रकार के शुगर का या फिर गुड़ का इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं, तो मिठास के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ डेट्स। मैंने यहाँ पे करीब 10 डेट्स लिए थे फ्रेंड्स, और इसका जो वेट है ये 50 ग्राम है। इसके सीड्स मैंने पहले ही निकाल लिए थे और इसमें मैंने गर्म पानी ऐड किया है और करीब 5 से लेके 8 मिनट तक मैंने इसे रखा था। सो यहाँ देखेंगे तो ये प्रॉपरली सॉफ्ट हो गए हैं और अभी हमें इसे एकदम फाइन सा पेस्ट इसका बना लेना है। जो पेस्ट है ये कुछ इस तरीके से होने चाहिए। अभी हम यहाँ पे डेट्स का सिरप बनाएंगे। तो उसके लिए मैं क्या की हूँ कि पैन जो है ये स्लो फ्लेम में है और इसमें मैंने अभी थोड़ा सा पानी ऐड किया है। अभी डेट्स को ऐड करके करीब 5 मिनट के लिए इसे हमें कुक करना है। थोड़ी देर में देखेंगे तो डेट्स का जो कलर है ये चेंज हो गया है, डेट्स प्रॉपरली कुक हो गए हैं। तो अब हमें करना क्या है कि जो हमने मखाने और बादाम को रोस्ट करके रखा था वो भी ऑलमोस्ट ठंडे हो गए हैं। इसे हमें मिक्सर ग्राइंडर में ऐड करना है और हमें इसे दरदरा सा पीस लेना है। एकदम फाइन पाउडर नहीं बनाना है, थोड़ा दरदरा सा रखिएगा। कुछ इस तरीके से इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। इस पाउडर को अभी हमें ऐड करना है डेट्स के पेस्ट में और साथ में यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ फ्राई किया हुआ जो खसखस है ये हमें ऐड करना है। गैस की फ्लेम को बंद कर दीजिएगा और इसे अभी हमें अच्छे से मिक्स करना है। इसे मैंने अभी एक प्लेट में ट्रांसफ़र किया है और इसे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख दिया है। पूरा ठंडा होने नहीं देना है, अदरवाइज़ आप इससे लड्डू नहीं बना पाएंगे। थोड़ा गर्म होना चाहिए, उसी मोमेंट में ही हमें इसके लड्डू बना लेने हैं। यहाँ पर अगर आप मेरा हाथ देखेंगे तो मेरा हाथ जो है ये एकदम ड्राई है और अगर आप यहाँ पर देख रहे हैं तो ये लड्डू जो है ये प्रॉपरली बन रहे हैं, बिना ऑयल, बिना घी और किसी भी प्रकार के दूध के बिना। सो इसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है, बहुत हेल्दी है ये एज़ कंपेयर टू दूसरे लड्डू के। सो फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। single ladoo में हमें calories जो हैं ये नियरली 35 calories मिलती हैं।
और अगर मैं बात करूँ proteins की, तो Protein हमें 1.1 ग्राम्स का Protein मिलता है। कार्बोहाइड्रेट 4.02 ग्राम्स है, फैट 1.65 ग्राम्स है, fiber 1.66 ग्राम्स मिल रहा है। मैं हमेशा मीडियम साइज़ के ladoo बनाना प्रेफर करती हूँ, क्योंकि पॉपी सीड्स में हमें अच्छी मात्रा में calories मिलेंगी और बादाम भी डाला है तो इनमें भी हमें calories काफ़ी अच्छी मात्रा में मिलेगी, क्योंकि ये good source of a fats है। सो इस बात का ध्यान रखिएगा कि बहुत बड़े ladoo बनाएंगे तो उतनी calories बढ़ जाएगी, तो इसको हमेशा मीडियम साइज़ के ladoo ही आप इसको जब गूँथेंगे तब मीडियम साइज़ का ladoo ही इससे बनाइएगा। अब चलिए हम देख लेते हैं कि एक ladoo का वज़न कितना है। सो यहाँ पे वेइंग स्केल देख रहे हैं तो ये बंद है, इस पे मैंने छोटा सा अपना ये वाटी रखा हुआ है और अभी मैंने वेइंग स्केल को ऑन किया है तो अभी रीडिंग ज़ीरो पर है। एक ladoo को लिया मैंने, इसमें रखा है, इसका वज़न जो है ये करीब 16 ग्राम का है। ना दूसरे ladoo को रखती हूँ, इसका वज़न 17 ग्राम है। तीसरे ladoo को रखी हूँ, इसका वज़न 16 ग्राम है। तो नियरली एक ladoo का जो वेट है ये 16-17 ग्राम के आसपास रहेगा। चलिए अब हम बात करते हैं कि इसे लेना कब है और कैसे लेना है। इसे हम कभी भी ले सकते हैं, स्पेशली जब 11 बजे के आसपास mid-morning टाइम पे या फिर शाम के चार साढ़े चार बजे भूख लगती है तो उस मोमेंट में ऐसे 3 ladoo भी अगर हम ले लेते हैं ना तो हमें जो calories हैं ये नियरली 103 या फिर 105 calories के आसपास मिलेगा, इससे ज़्यादा नहीं मिलेगा। जबकि अगर आप एक कप चाय पीते हैं तो उसमें हमें 66 calories मिल जाती हैं। और अगर मान लीजिए आप इसे एज आ इवनिंग के टाइम पे मील की तरह लेना चाहते हैं तो उस मोमेंट में 2 ऐसे ladoo ले लीजिए और साथ में एक कप का दूध ले लीजिए। बहुत बढ़िया मील है, काफ़ी देर तक आपका पेट भी जो है ये भरा रहेगा और आपको अच्छा proteins भी मिलेगा। So friends, आप सभी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझसे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करिएगा ये रेसिपी कैसी बनी है। और जब भी आप मेरे रेसिपीज़ को ट्राई करते हैं प्लीज़ उसकी एक पिक्चर लेकर मुझे इंस्टाग्राम में भी ज़रूर शेयर करिएगा। मेरे इंस्टाग्राम का आईडी है Diet Kundali 24, आप मुझे यहाँ पर भी फॉलो कर सकती हैं। इस रेसिपी का न्यूट्रिशन इन्फॉर्मेशन जानने के लिए मैंने Diet Kundali ऐप की मदद ली है। Diet Kundali ऐप के कैलकुलेट रेसिपी न्यूट्रिशन सेक्शन में जाकर हमें जिस रेसिपी का न्यूट्रिशन इन्फॉर्मेशन जानना है उसमें हमने जो जो इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल किया है, जितने ग्राम में इस्तेमाल किया है, वो इंसर्ट करके हमें नीचे कैलकुलेट का बटन प्रेस करना है। जैसे ही हम उसे प्रेस करेंगे हमें उस रेसिपी में कितनी calories, proteins, fats, essential vitamins and minerals मिल रहे हैं, इन सब की जानकारी काफ़ी आसानी से पता चल जाती है। सो फ्रेंड्स, आप भी अपने घर में healthy recipe बनाइए और उस रेसिपी का न्यूट्रिशन इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप Diet Kundali ऐप की मदद ले सकते हैं। I hope आप सभी को मेरा ये आज का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव सबके साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you, thank you so much. फिर से मैं मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Until then bye, take care.